हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं टिफ़िन रेसिपी। सुबह सुबह बच्चों को टिफ़िन देना हर सबका टेंशन होता है, सभी को टेंशन होता है सुबह बच्चों को टिफ़िन में क्या दे। तो उसी के लिए मैं आज बहुत ही सिंपल और आसान रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, bell icon ज़रूर दबाएँ ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ, जो रेसिपी डालूँ, आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक बोल लेंगे और उसमें डालेंगे हम बेसन। तो मैंने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है और ये चीज़ें आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको ज़्यादा बनाना हो तो बेसन थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और मैं यहाँ पर थोड़ा सा पिज़्ज़ा फ्लेवर बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैं थोड़े से जो पिज़्ज़ा मिक्स मसाला होता है वो डाल रही हूँ, एक छोटी चम्मच के बराबर। और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स, तो ये भी मैंने एक छोटी चम्मच ही लिया है। ये थोड़ा सा कम स्पाइसी होता है तो आप यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक और चीज़ इसमें डाल रही हूँ मैं अजवाइन, क्योंकि बेसन सभी को मतलब थोड़ा डाइजेस्ट होने में सभी को लगता है गैस हो जाएगी, तो इसलिए थोड़ा सा बेसन जब भी बनाए, कोई भी रेसिपी बनाए बेसन की, उसमें अजवाइन थोड़ा सा ज़रूर डालें। और उसमें डालेंगे कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी, एक चौथाई छोटी चम्मच के बराबर मैंने हल्दी ली है। अब इसमें हम पानी डाल के एक अच्छा सा घोल बना लेंगे। और तो मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है इसे घोलने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक कप बेसन में टोटल एक कप ही पानी लगाया। हमें घोल कैसा बनाना है, ना हमें ज़्यादा गाढ़ा बनाना है और ना ही पतला बनाना है। जैसे हम ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए घोल बनाते हैं ना, उसी तरीके का आप घोल बना के तैयार कर लें। और यहाँ पर जो अजवाइन है ना, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे बिना अजवाइन डाले भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने घोल बना लिया है, ये तैयार हो गया है। अब इसमें हम कुछ सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है प्याज, शिमला मिर्च, हरी धनिया और पालक, टमाटर और थोड़ी सी पत्ता गोभी। तो जो आपको पसंद हो, मैंने यहाँ पर सब दो दो चम्मच लिए हैं। जो सब्ज़ी आपको पसंद हो वो आप यहाँ पर ले सकते हैं, या फिर जो नहीं पसंद है उसे स्किप भी कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर हरी मिर्च नहीं ली है, आप चाहे तो हरी मिर्च काट के भी ले सकते हैं, क्योंकि मैं बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैंने थोड़ा यहाँ पर कम मिर्ची रखा है। अगर आपको थोड़ा तीखा पसंद है तो तीखा इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और हमारा बैटर ऐसा ही होना चाहिए, ना इसे ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही पतला होना चाहिए। तो चलिए बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, ब्रेड लेंगे। तो मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड लिया है चार पीस। अगर आपको वाइट ब्रेड पसंद नहीं तो आप ब्राउन ब्रेड से भी काम कर सकते हैं ये। तो इस तरीके से हम ब्रेड को इसमें डिप कर देंगे अच्छी तरीके से, जो ये सब्जियाँ इसके ऊपर अच्छी तरीके से आ जाए। और तवे के ऊपर तेल लगा ले, बटर लगा ले और थोड़ा सा गर्म कर ले। उसके बाद इस तरीके से ब्रेड को हम रख देंगे और साइड से भी थोड़ा थोड़ा हम तेल बटर जो आपको पसंद हो यहाँ पर लगा देंगे। मैंने यहाँ पर तेल लिया है और इसे हम सेक लेंगे इस तरीके से। एक तरफ से देखिए सेक गया है, अब दूसरी तरफ से भी हम इसे सेक लेते हैं थोड़ा सा दबाते हुए।
और बहुत कम तेल में बन के तैयार हो जाता है, झटपट सा नाश्ता है। आप बच्चों लोग को पसंद भी आता है और इसमें ब्रेड बहुत सॉफ्ट रहता है, इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो देखिए मैंने इसी तरीके से और तैयार कर लिए हैं। आप चाहे तो इस पर थोड़ा सा चीज़ ऐड कर सकते हैं, बच्चों को दे रहे हैं तो। तो ये लीजिए तैयार हो गया है झटपट सा नाश्ता ब्रेड का। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए हमें कोई भी बाहर की चीज़ें नहीं लानी है। हरी सब्जियाँ तो सभी के घर में होती ही है। और पालक मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि बच्चों को पालक खिलाना बहुत ज़रूरी है, वो पालक नहीं खाना पसंद करते, इसलिए मैंने थोड़ा सा सिर्फ पालक के पत्ते लिए हैं। जो उसकी डंडियाँ होती है वो ना ले, सिर्फ पालक के जो पत्ते होते हैं ना पतले पतले कच्चे से वही ले। तो देखिए हमारा हेल्दी सा नाश्ता बन के तैयार हो गया है झटपट सा। कभी जल्दी हो तो आप इसे झटपट बना के नाश्ते में खा सकते हैं, शाम को भी बना के खा सकते हैं। इसे बनाने के लिए ज़्यादा टाइम, ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो लीजिए आज का हेल्दी टेस्टी ब्रेड का नाश्ता बन के तैयार हो गया है। आप इस तरीके से एक बार ट्राई करके देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स से शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।